हेलो डियर, नमस्कार सभी, कैसे हैं आप सभी? I hope सब ठीक होंगे। अपने एग्जाम की तैयारी को बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। रेलवे की तरफ से बहुत बड़ी खुशखबरी आपके लिए, जो कैंडिडेट प्लस टू कर चुके हैं या मैट्रिक कर रखी है, Ntpc और ग्रुप डी की नई भर्ती के बारे में रेलवे के अंदर जेई की काफ़ी वैकेंसी है, कंप्लीट चर्चा करेंगे। सबसे पहले आपको बता देते हैं, ऑफिशियल नोटिस है रेलवे की तरफ से जारी किया गया था आज की डेट के अंदर 10 अप्रैल 2024। इसके अंदर ये चीज़ साफ साफ लिख रखी है कि कौन कौन सी वैकेंसी इस बार आपको देखने को मिल सकती है, जैसे कि Ntpc ग्रेजुएट लेवल और अंडर ग्रेजुएट यानी कि प्लस टू बेस के ऊपर जो लेवल टू और थ्री की वैकेंसी होती है, इसको कंडक्ट कौन कराएगा? आरआरबी अहमदाबाद। और यहीं पर बात करें पैरामेडिकल कैटेगरी के अंदर इसको कंडक्ट कराएगा आरआरबी पटना। और लेवल वन जो आपकी ग्रुप डी की वैकेंसी होती है इसको कंडक्ट कराएगा आरआरबी भोपाल। और मिनिस्ट्री ऑफ आइसोलेटेड कैटेगरी के अंदर जो वैकेंसी है इसको आरआरबी गुवाहाटी कंप्लीट कराएगा। कब ये वैकेंसी आएंगी इसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें, सबसे पहले यहाँ पर आपको बता देता हूँ जो RRB NTPC ग्रेजुएट लेवल है, यानी कि जिसकी क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट जिन्होंने कर रखी है उनके लिए है लेवल फोर फाइव सिक्स। और Ntpc ग्रेजुएट लेवल जो प्लस टू से नीचे हैं। जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी है जिसके अंदर सीएमएस हो या फिर सीएमए की, तो ये जो चारों की चारों कैटेगरी है इसको आरआरबी की तरफ से तीस छः दो हज़ार पच्चीस यानी कि तीस छः दो हज़ार पच्चीस तक जितनी भी वैकेंसियाँ खाली होती है, ये चीज़ यहाँ पर बोल रखी है कि अप्रैल और मई के अंदर 2024 के अंदर इनको OIRMS department को देनी है, कितने पद खाली होते हैं। उसके बाद आरआरबी क्या करेगा, यानी कि इनको आइडेंटिफाई the vacancy यानी कि अप्रूवल करने का टाइम है मई और जून। जो आपका नोटिफिकेशन है, एक जोन से नोटिफिकेशन आपको जून 2024 के अंदर देखने को मिल जाएगा। यहीं पर लेवल वन और आइसोलेटेड कैटेगरी की वैकेंसी है, इसको सितंबर के अंदर आपका नोटिस देखने को मिल जाएगा। ये रेलवे की तरफ से बहुत बड़ी खुशखबरी थी, एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी जो आप सभी तक शेयर करनी थी। किसी भी प्रकार की अन्य जानकारी के लिए आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। भगवान करे आप सभी का समय शुभ हो।